आज जिस तरह से भी ये करेंगे बहुत अच्छा है। और आप जान लीजिए कि कुछ लोग, हम लोगों को तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आइएगा ना, तो इस बार हम देखें कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है, अगली बार सब हारेगा, हमको पूरा भरोसा है।
अरे जो ये लोग इधर उधर करके गड़बड़ी करके जीता है ना, चिंता नहीं कीजिए, अगला बारी सब के सब हारेगा। ये कहना है bihar के सीएम nitish kumar का। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. NDA घटक दल की बैठक है और इस बैठक में nitish kumar भी संबोधित करते हुए नजर आए, बोलते हुए नजर आए। एक तरफ जहां nitish kumar विपक्ष पर हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी nitish kumar की बातों को सुनकर मुस्कुरा भी रहे हैं और उनके चेहरे पर ये मुस्कुराहट जो है वो बेहद ही अलग नजर आ रही है। nitish kumar विपक्ष को कहते हैं कि इस बार लोग न गड़बड़ी कर दिया है और गड़बड़ी करके इधर उधर करके ये लोग जीत लिया है, लेकिन चिंता नहीं कीजिए, अगली बार इस सब के सब हारेगा, हम बता न रहे हैं आपको। मुख्यमंत्री nitish kumar प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने ये सारी बातें कर रहे हैं। घटक दल की, एनडीए घटक दल की बैठक है, इस बैठक में nitish kumar मौजूद है, चिराग पासवान मौजूद है, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, गृह मंत्री अमित शाह है, राजनाथ सिंह है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, तमाम जितने भी एनडीए घटक दल के नेता हैं वो सारे के सारे इस बैठक में मौजूद हैं और उनके सामने nitish kumar जो है वो विपक्ष पर कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। 2024 लोक सभा चुनाव के परिणाम के बाद लगातार ये बातें हो रही थी कि nitish kumar के मन जो है वो बदल सकते हैं, लेकिन nitish kumar ने ये साफ साफ कह दिया कि वो कहीं नहीं जाने वाले हैं, वो एनडीए के साथ हैं। 2024 लोक सभा चुनाव में सरकार बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ है। वहीं दूसरी ओर यह भी खबर निकलकर सामने आ रही थी कि nitish kumar bihar के लिए स्पेशल राज्य का दर्जा मांग रहे हैं, यूसीसी के बारे में विचार करने को लेकर बोल रहे हैं, अग्निवीर योजना को लेकर।